नमस्कार दोस्तों, आज के हफ्ते की हमारी किताब का नाम है गेटिंग थिंग्स डन by David Allen. हम सबके लिए कई सारी बातें करना और उनमें सफलता पाना और ये सब करते हुए एक सहज नियंत्रण यानी रिलैक्स्ड कंट्रोल अपने आप पर रखना पॉसिबल है। यही इस किताब में डेविड एलन कहना चाहते हैं। आइए देखते हैं कि कैसे पॉसिबल है। सबसे पहले तो हमें हमारी आदतों को, प्रैक्टिसेस को नया बनाना पड़ेगा ताकि उसका जो नतीजा है, रिजल्ट है, वो नया होगा और वो हमारे मन चाहे सपनों के मुताबिक होगा। सबसे बड़ा स्ट्रेस यानी तनाव जो है उसका कारण ये होता है कि हमने जो ट्रेनिंग ली है उसके मुकाबले हमारे काम और माहौल हर वक्त बदलते रहते हैं। चाहे हम किसी ऑफिस के काम की बात करें या जनरल काम की, हर वक्त दुनिया के तरीके तेजी से बदलते जा रहे हैं। नए कानून, नए नियम, नए गैजेट्स, ये सब तेजी से आज के दौर में बदल रहे हैं, जिससे हमारे मन पर एक स्ट्रेस अपने आप बढ़ने लगता है। हमें ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन यानी जानकारी रखना, उसे ढूंढना, ये सब करना पड़ता है। और हर बार चाहे काम के मामले हो, में हो या जनरल, रिजल्ट ओरिएंटेड हो गई है। मतलब रिजल्ट क्या मिला, हम जो भी कुछ कर रहे हैं उसका नतीजा क्या निकला, इसी पर सबका ध्यान होता है। हमारी जो मेहनत है, एफर्ट्स है जो हमने लिए हुए, वो ज़्यादा मायने नहीं रखते। इसके लिए सबसे ज़रूरी बात यह है कि हमें अपनी कमिटमेंट्स को प्रभावशाली यानी इफेक्टिव बनाना चाहिए। हमारी ज़िंदगी में ज़्यादातर स्ट्रेस या तनाव जो है वो गलत तरीकों से किए गए या माने गए कमिटमेंट्स की वजह से होता है। या तो हम कोई कमिटमेंट गलत तरीके से करते हैं या मान लेते हैं किसी और की कमिटमेंट। जब हम इस स्ट्रेस को कॉन्शियसली सोच कर कम करते हैं तो हम रिलैक्स्ड और फ्री महसूस करते हैं। हमें अपने कमिटमेंट्स के बारे में क्लियर होना बहुत ज़रूरी है, यानी कि हम जो कमिटमेंट किसी और के साथ कर रहे हैं उसके बारे में और जो कोई और हमारे साथ कमिटमेंट हमसे मांग रहा है तो उसके भी बारे में, और उसे पूरा करने के लिए जो भी करना ज़रूरी है उसके बारे में भी हमारे मन में क्लैरिटी होना बहुत ज़रूरी है। एक बार ये सब तय हो जाने के बाद हमें क्या करना है, कौन-कौन सी बातों को करना है, इसके बारे में लिस्ट तैयार करनी है और उसमें फिर टाइम टू टाइम जो भी बदलाव करने हैं उन्हें करना ज़रूरी है। हमारे मन में बातें बार-बार आकर स्ट्रेस इसलिए पैदा करती है क्योंकि एक तो यह है कि हम एग्जैक्ट रिजल्ट के बारे में ठीक से हमें पता नहीं होता है, हम सोचते ही नहीं हैं। दूसरी बात यह है कि हमें अगला स्टेप क्या लेना है इसके बारे में कोई क्लैरिटी नहीं होती हमारे मन में। तीसरी बात यह होती है कि हमारे पास एक्शन लेने वाले स्टेप्स और उनको उनके जो रिजल्ट्स आने वाले हैं उसकी लिस्ट तैयार नहीं होती है। तो बार बार कई सारी बातें रैंडमली हमारे मन में आती रहती है और वो स्ट्रेस पैदा करती रहती है। इसके लिए इस किताब में तीन स्टेज की एक मेथड बताई गई है, जिससे हमारे काम को ठीक से मैनेज कर सके हम और फिर अच्छे रिजल्ट्स भी पा सके। पहला स्टेप है कलेक्ट, यानी सबसे पहले हमें हमारे काम के लिए जो ज़रूरी बातें हैं, लोग हैं, ज्ञान है, चीज़ें हैं, वो सब कलेक्ट करना ज़रूरी है। उनको सबको इकट्ठा करना ज़रूरी है। इन्हें कलेक्ट करने के जो टूल्स है, वह हमें, वो टूल्स जो है, वो हमारी ज़िंदगी का एक हिस्सा बनना चाहिए, एक पार्ट बनना चाहिए और हमें उन्हें हमेशा अपने पास उपलब्ध रखना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि ज़रूरी पेपर्स, नोट्स, चीज़ें, मेल्स हमें ठीक से ऑर्गेनाइज करके रखना है ताकि ज़रूरत पड़ने पर हमें उन्हें ढूंढना ना पड़े। उसी तरह हर वक्त उनमें से गैर ज़रूरी या जिन बातों का काम हो चुका है उन्हें उसमें से हटाना भी बहुत ज़रूरी है। जैसे सारे मेल्स को रखेंगे तो बहुत ज़्यादा बढ़ते जाएंगे और ज़रूरी मेल्स को हम फिर वक्त पड़ने पर ढूंढ नहीं पाएंगे। इसलिए हमें उन बातों को सही तरीके से ऑर्गेनाइज करके रखना ज़रूरी है, जिससे हमें जिनकी ज़रूरत है उन सारी बातों को ठीक से रखना और जो ज़रूरत नहीं है उन बातों को हटाना भी उतना ही ज़रूरी है। जिनका काम हो चुका है और उनकी ज़रूरत हमें नहीं पड़ेगी या फिर शायद पड़ेगी या फिर हम उन्हें आसानी से रिट्राइव कर सकते हैं, ये काम तो हमें उन्हें हटाना चाहिए। और ये काम हमें टाइम टू टाइम यानी डेली, वीकली, मंथली ऐसे समय डिसाइड करके करना ज़रूरी है। इसके लिए हमारे काम को रिव्यू करने के लिए एक सिक्स लेवल का मॉडल बनाया गया है, जो छः लेवल्स उसमें बताई गई है। तो ये क्या मॉडल है कि पचास हजार फीट के ऊपर से हम जो देखते हैं वो हमारे life का विजन होता है, हमारी ज़िंदगी का विजन होता है। विजन का मतलब है कि हम अपनी ज़िंदगी में क्या पाना चाहते हैं, क्या बनना चाहते हैं, क्या देखना पसंद करते हैं। वो बहुत ब्रॉड पर्सपेक्टिव होता है, वो हमारा विजन है। उसके बाद चालीस हजार फीट के ऊपर से हम जो देखते हैं वो तीन से पाँच साल के बीच में हमने क्या-क्या करना है, हमारा क्या कंट्रीब्यूशन रहेगा ताकि हम अपने विजन तक पहुंच सके, इसके बारे में होता है। तीस हजार फीट से ऊपर से अगर हम देखें तो एक से दो साल तक का जो हमारा काम है, यानी हमारे गोल्स है, हमारा जो भी लक्ष्य है, उसके बारे में जो है वो एक से दो साल तक के हम ध्यान देते हैं।
बीस हज़ार फीट के ऊपर जो है, वहाँ पर आती है हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, ताकि हम अपने गोल्स को पा सके, उसमें हमारा कंट्रीब्यूशन दे सके और वो हमें हमारे विजन तक पहुँचा सके। दस हज़ार फीट के ऊपर से अगर हम देखें तो वो होता है कि हमारा करंट प्रोजेक्ट, उसके लिए अभी अभी फिलहाल हमारे हाथ में क्या काम है, उसे हम कैसे ठीक से कर सकते हैं। और रनवे जो है इस फ्लाइट का, वो है करंट एक्शंस, यानी अभी हम जो काम कर रहे हैं। ये एक फ्लाइट यानी कि हवाई जहाज के लैंग्वेज में बताया गया है कि रनवे से लेकर पचास हज़ार फीट के ऊपर तक कैसे हम अपने life के विजन को देख सकते हैं कि करंट एक्शन जो करंट प्रोजेक्ट के लिए हम कर रहे हैं, वो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, हमारे गोल्स को तक हम कैसे जा रहे हैं हम हम इस एक्शन से, उसके बाद हमारा कंट्रीब्यूशन हमारे विजन के लिए क्या हो रहा है। तो ये सब इस सिक्स फेज के मॉडल में बताया गया है, सिक्स स्टेप के, सिक्स लेवल के। इस वर्क मैनेजमेंट थियोरी का बेसिक मुद्दा ये है कि हम हमेशा जो भी काम करने वाले हैं उसके लिए गुड चॉइसेस यानी सही चुनाव सिलेक्ट करना बहुत ज़रूरी है, ताकि हमारा आधा काम वहीं पर success यानी सफल हो जाता है। हमारे टाइम का ज़्यादातर उपयोग, हाईएस्ट इन्वेस्टमेंट हम कौन सी बातों पर करते हैं, ये भी एक बहुत ही इम्पोर्टेंट मुद्दा है। सही चुनाव के साथ अगर हम अपने टाइम के यानी वक्त के बारे में भी अवेयर हो जाते हैं तो हम दिमागी स्तर पर अपने आप को रिलैक्स पाते हैं, फील करते हैं, जिससे हम कम समय में ज़्यादा रिजल्ट पा सकते हैं। हमारे काम का एवैल्यूएशन मतलब समय समय पर चेकिंग करते रहना भी उतना ही ज़रूरी है, ताकि हमें क्लियर आइडिया आ जाता है कि हम कितना काम कर चुके हैं और कितना बाकी है। इसके बाद किसी भी प्रोजेक्ट के पांच इंपॉर्टेंट फेजेस के बारे में डेविड एलन बताते हैं। वो है कि हमारे प्रोजेक्ट का पर्पस और प्रिंसिपल्स क्या है, मतलब हमारे प्रोजेक्ट का उद्देश्य क्या है, उसके तत्व क्या है। दूसरी बात है आउटकम विजनिंग, मतलब हमारे प्रोजेक्ट का जो रिजल्ट आने वाला है, क्या हमारे आंखों के सामने वो क्लियर है हमारे दिमाग में। तीसरी बात है ब्रेनस्टॉर्मिंग। ब्रेनस्टॉर्मिंग का मतलब है कि जो भी रिजल्ट हम पाना चाहते हैं उसके लिए हम ज़्यादातर लोगों की बातें सुने, ज़्यादातर इंफॉर्मेशन कलेक्ट करें हमारे प्रोजेक्ट के बारे में, ताकि किसी के ऊपर क्रिटिसाइज करने के बजाय, किसी के साथ अर्ग्यू करने के बजाय सबकी बातें सुनकर फिर फाइनल एनालिसिस करके हम हमारा काम शुरू करें, उसे कहते हैं ब्रेनस्टॉर्मिंग। ऑर्गेनाइजिंग उसके बाद आता है। ऑर्गेनाइजिंग का मतलब है जो भी एनालिसिस, जो भी इंफॉर्मेशन हमने इकट्ठा की है उसको प्रॉपरली एनालाइज करके उसके बारे में सही तरीके से सोच विचार करके जो हमें सही चुनाव करना है, बेस्ट चॉइसेस जो हमें चुननी है, उसको चुनकर फिर ऑर्गेनाइज करना कि कैसे कैसे हमें ये काम करना है। और लास्ट जो पार्ट आता है वो आइडेंटिफाइंग नेक्स्ट एक्शन, मतलब अभी जब हम शुरू कर रहे हैं उस काम को तो हमें इमीडिएट कौन सी एक्शन करनी है, इमीडिएट कौन सा काम करना ज़रूरी है, फिर किससे करवाना है, किससे काम देना है, अगर वो अवेलेबल नहीं है तो हमें कहाँ से वो करवाना है, ये सारी चीज़ें जो है वो हमारे नेक्स्ट एक्शन में एंड आइडेंटिफाइंग नेक्स्ट एक्शन में आ जाती है। तो सबसे पहले देखते हैं कि पर्पस और प्रिंसिपल कैसे हम अपने काम के बारे में, हमारे प्रोजेक्ट के बारे में, चाहे वो ऑफिस का हो, घर का हो, हमारे बिजनेस का हो, कोई भी काम जो हम करना चाहते हैं उसके बारे में पर्पस और प्रिंसिपल कैसे डिसाइड करें, कैसे हम ढूंढें उसको। तो उसके लिए हमें सबसे पहले तो ये सवाल पूछना ज़रूरी है अपने आप से कि मैं ये काम क्यों कर रही हूँ, why why I am doing this, मैं इसे क्यों करना चाहती हूँ, क्या वजह है मैं इसे करना चाहती हूँ, जिससे हम हमारे प्रोजेक्ट पर फोकस्ड रहते हैं, वरना हमारा ध्यान इधर-उधर भटकने का ज़्यादा चांसेस होते हैं और उससे हमारा स्ट्रेस पैदा होता है, तनाव पैदा होता है। जब हमें वाई का पता होता है कि मैं ये क्यों कर रही हूँ तो बाकी चीज़ें बदले तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन हम बिल्कुल सही दिशा में उसी एक डायरेक्शन में फोकस्ड रहते हैं। वो हमारा पर्पस और प्रिंसिपल डिसाइड करता है कि why I am doing this, मैं ये क्यों करना चाहती हूँ, क्यों कर रही हूँ। दूसरी बात है कि आउटकम विजनिंग, मतलब हमें क्या रिजल्ट पाना है उसका हमारे माइंड में क्लियर पिक्चर होना बहुत ज़रूरी है। तभी हम जो भी ज़रूरी रिसोर्सेस है, यानी लोग हैं, चीज़ें हैं, ज्ञान है, वो सब अपनी ओर अट्रैक्ट कर सकते हैं अगर हमारा आउटकम का पिक्चर क्लियर होगा तो। इसलिए हमें हर वक्त हमारे आउटकम को यानी रिजल्ट को डिफाइन और रीडिफाइन करते रहना ज़रूरी है, ताकि हम अपने रिजल्ट को ज़्यादा से ज़्यादा क्लियर विजन दे सके, विजुअलाइज कर सके। नेक्स्ट बात जो है वो है ब्रेनस्टॉर्मिंग। ब्रेनस्टॉर्मिंग का मतलब है हमारे प्रोजेक्ट पर और उसके बारे में अलग-अलग लोगों से, स्रोतों से यानी सोर्सेस से ज़्यादा से ज़्यादा बातों को जानना, जिससे हम उसे अलग-अलग एंगल से हर तरीके से जान सके, सोच सके और उसे उन सारे बातों में से एक बेटर तरीके से कंप्लीट कर सके, जिससे हमें क्रिटिसाइज या आर्ग्यू करने के बजाय सारी बातों को सुनकर उन पर गौर करके एनालाइज करना ज़रूरी है, ताकि हम बेस्ट चॉइसेस यानी सही चुनाव कर सके कि हमें कैसे इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करना है। नेक्स्ट स्टेप आता है ऑर्गेनाइजिंग, मतलब जब हमारे पास सारे रिसोर्सेज यानी संसाधन अवेलेबल होंगे कलेक्ट होंगे, इकट्ठे होंगे, तो हमें उन्हें प्रायोरिटाइज करना ज़रूरी है। मतलब कि पहले कौन सा काम करना है, क्या चीज़ करनी है और क्या बाद में करना है, ये सब जो है वो है ऑर्गेनाइजिंग। और लास्ट जो स्टेप उन्होंने बताई है वो है आइडेंटिफाइंग नेक्स्ट एक्शंस। ये किसी भी प्रोजेक्ट की फाइनल स्टेज होती है जिसमें हम जो भी सारा एनालिसिस हमने किया है, रिसोर्सेस को इकट्ठा किया है, प्लान बनाया है, उसके मुताबिक विजुअलाइज किया है, उसके मुताबिक हर काम को डिस्ट्रीब्यूट करना, उसका फॉलोअप रखना, ज़रूरत पड़ने पर वक्त के माहौल के हिसाब से उसमें छोटे मोटे चेंजेस यानी बदलाव करना, ये सब एक्शंस हमें करने होते हैं जो कि लास्ट फेज में आते हैं, ताकि हमारा जो प्रोजेक्ट है वो आगे बढ़ता रहे और जल्दी से अपने एंड रिजल्ट तक पहुंचता रहे। तो दोस्तों, ये सारी बातें गेटिंग थिंग्स डन में डेविड एलन बताते हैं और ज़रूरी नहीं कि ये सिर्फ और सिर्फ ऑफिस के काम के बारे में या अपने बिजनेस के काम के बारे में ही हमें कुछ गाइडेंस दे। हमारे पर्सनल जो काम है या हम कोई बात सीखना चाहते हैं तो उसके लिए भी अगर हम ये सारे प्रिंसिपल्स अप्लाई करते हैं तो हम ज़्यादा अच्छे से बेटर चॉइसेस हम कर सकते हैं और जल्दी रिजल्ट्स पा सकते हैं, और वो भी विथ रिलैक्स्ड कंट्रोल, यानी कोई ज़्यादा तनाव लिए बगैर ही हम अपने रिजल्ट तक, अपने आउटकम तक जल्दी से जल्दी पहुंच सकते हैं। तो अगर ये इतना इम्पोर्टेंट है और अगर ये आदत हम डालते हैं अपने आप में कि हमारे पर्सनल से लेकर ऑफिशियल बिजनेस वाले सारे कामों में अगर हम इस तरीके से ये प्रिंसिपल्स अप्लाई करते हैं तो वो हमारी आदत बन जाएगी और हर काम हम रिलैक्स्ड माइंड स्टेट में और जल्दी से और परफेक्ट मतलब बेस्ट चॉइस के हिसाब से कंप्लीट कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, आज से ही हम कोशिश करते हैं कि ये प्रिंसिपल हम अपना सकें और अपने हर काम को बेस्ट चॉइसेस से जोड़कर जल्दी से जल्दी और अच्छा रिलैक्स्ड स्टेट में, रिलैक्स्ड कंट्रोल यानी माइंड को, अपने मन को बिना तनाव दिए, बिना किसी स्ट्रेस के रिजल्ट्स जल्दी से जल्दी पा सके। धन्यवाद।